Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ice cream recipe, वो भी dulce de leche फ्लेवर में। बहुत ही सिंपल है, थ्री मिनट्स लगते हैं इसको बनाने में और 3 इंग्रेडिएंट ही चाहिए। तो सबसे पहले आपको चाहिएगा dulce de leche, क्योंकि ये यही फ्लेवर है। तो ये हाफ कप लिया मैंने, इसको मैंने होममेड ही है, मैं घर पे ही बनाया है। उसकी रेसिपी भी मैंने मेरे youtube channel पे डाल रखी है, तो आप वहाँ से देख सकते हो। उसके साथ चाहिएगा वन कप milk. तो उसके बाद में हम क्या करते हैं, ग्राइंडर जार ले लेते हैं। तो ये जो हमारा dulce de leche होता है ना, बेसिकली कैरामलाइज्ड कंडेंस्ड milk होता है और बहुत ही सिंपल इसको बनाना है। मैंने पंद्रह मिनट में इसको रेडी किया था। जब मैंने बनाया था तो विदाउट कंडेंस्ड milk बनाया, तो आप वो तरीका ज़रूर देखिएगा। मेरी रेसिपी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ये मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है जार में। उसके साथ ही मैं इसमें डाल देती हूँ milk वन कप। तो ये toffee फ्लेवर में जो हमारी ice cream है वो रेडी होने वाली है। अब मैं ले रही हूँ वन कप whipping cream. ये नॉन डेयरी whipping cream है जो स्वीट होती है। यदि आपकी जो whipping cream ले रहे हो वो स्वीट नहीं है तो आप इसमें two tablespoon sugar extra add कर सकते हो whipping cream के लिए। तो अब मैं इसको क्या करने वाली हूँ, कवर करके चर्न करने वाली हूँ दो मिनट के लिए। अराउंड दो मिनट मैंने इसको चर्न कर लिया है। तो देखिए कितना क्रीमी सा मिक्सचर हमारा बन गया ice cream का। तो इसको मैं एक बॉक्स में डाल देती हूँ और फ्रीज़ में रख देती हूँ सेट होने के लिए। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, दो चीज़ें और कर लेनी है ताकि हमारी जो ice cream है उसमें आइस क्रिस्टल्स बिल्कुल भी नहीं बनने वाले। तो सबसे पहले तो मैं इसमें डाल देती हूँ कुछ toffee के पीसेस। मैंने ये चॉकलेट लिया है वेफर वाला, उसको कट कर रही हूँ मैं छोटे छोटे बारीक बारीक पीसेस। इससे जो हमारा जो ice cream का फ्लेवर है ना वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा, एनहांस हो जाएगा। ये नहीं कि आप यूज़ करना चाहते हैं तो चोको चिप्स भी डाल सकते हो उसको चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए। Toffee के साथ चॉकलेट फ्लेवर बहुत ही अमेजिंग लगता है कॉम्बिनेशन। और इसको कितनी क्वांटिटी है ये आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है कि आपको कितना चॉकलेट इसमें जो वेफर्स वाला है वो ऐड करना है या चोको चिप्स कितना ऐड करना है। कम्प्लीटली ऑप्शनल है ये, आप चाहें तो डालें, अदरवाइज़ ice cream ऐसे भी बहुत ही यमी बनेगी। और इसको आइस क्रिस्टल से प्रिवेंट करने के लिए आपको क्या करना है, क्लिंग रैप से इसको कवर कर देना बिल्कुल इस तरीके से जैसे मैं आपको बता रही हूँ। और फिर उसको कवर करके फ्रिज में रख देना है, फ्रीज़र में ओवरनाइट के लिए। आफ्टर ओवरनाइट जब आप इसको ओपन करेंगे तो हमारा जो ice cream है वो फुल्ली सेट हो जाएगा। और ये बहुत ही क्रीमी सा है। मैं आपको प्लेट में ट्रांसफ़र करके दिखाती हूँ। जैसे निकालने में भी इसमें क्रीम सी आ गई और ये मेल्ट हो रहा है मतलब बहुत जल्दी। तो ये बहुत ही क्रीमी सी ice cream है विदाउट एनी आइस क्रिस्टल के। जब आप इसको बनाएंगे ना, बिलीव मी फ्रेंड्स, आपको बहुत पसंद आएगा इसका जो toffee फ्लेवर ice cream के साथ। और उसमें ये जब छोटे-छोटे से चॉकलेट के पीसेस आएंगे ना, बहुत ही अल्टीमेट लगने वाले हैं। तो इसको ट्राई कीजिए, अपने फीडबैक शेयर कीजिए। Thank you, tata.